तो ये वीडियो मैं खास उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिन लोगों को मेरी ये वाली वीडियो यहाँ पे आप देख पाओगे जिसके अंदर मैंने बताया था कि zarchiver से कैसे आप लोग डाटा और ओबीबी को एक्सेस कर सकते हो। ये वीडियो फेक लग रही थी, मैंने बहुत सारे कमेंट पढ़े उन लोगों का, भाई अगर भाई एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं वो लोग, ठीक है, अगर वो लोग एक्सेस नहीं कर पा रहे तो उन्होंने कह दिया फेक है। बट क्या भाई आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखा? आप लोगों ने पूरा नहीं देखा। मैंने उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं कि आपको ये स्टेप लेना है, वो स्टेप लेना है। मैं आज यहाँ पे आपको फिर से वही सारी चीज़ें बताऊंगा, फिर से मैं डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा रहा हूँ स्टार्ट से, ठीक है। तो मेक श्योर अगर आपने वो वीडियो को नहीं देखा तो यहाँ पे देख लो कि हाँ भाई जो मैंने मेथड बताया है वो hundred and one percent working है, ठीक है। अब ध्यान से समझो, डाटा और ओबीबी को एक्सेस करने के लिए तुमको सिर्फ और सिर्फ दो स्टेप लेने हैं। पहला स्टेप लेना है कि जो zarchiver का वर्जन मैं तुम्हें बता रहा हूँ ना, या तो तुम वो वर्जन यूज करो, ठीक है, अपने फोन के अंदर, या फिर उस वर्जन से ऊपर का कोई भी वर्जन यूज कर लो, ठीक है। क्योंकि मैंने अपनी वीडियो के अंदर उस वर्जन के ऊपर सारी चीज़ें टेस्ट की हैं, तो मुझे पीछे के वर्जन्स के अंदर क्या हो रहा है वो मुझे नहीं पता, ठीक है। मैं अभी वर्जन दिखा दूंगा तो तुम लोग वही वाला वर्जन करना या फिर उससे ऊपर का कोई भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया स्टेप नंबर वन। अभी स्टेप नंबर टू जो है ना वो भाई बहुत मेन है और इसी में लोगों का भाई ज़्यादातर प्रॉब्लम आ रहा है। ये स्टेप नंबर टू है शिजुकू को सही तरीके से रन करने का। अब देखो मैंने अपने चैनल के ऊपर शिजुकू वाली वीडियो बना रखी है, बट क्या हो रहा है लोगों को शिजुकू के अंदर भाई एक रेड कलर का कोई एरर आता है और उन लोगों को लगता है कि ये क्या है, ये तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम लोग तो भैया चालू कर चुके हैं, अब हम लोग आगे का काम करेंगे। नहीं, तुम्हें उस एरर को फिक्स करना है और उस एरर को फिक्स करने के लिए मैंने अपने चैनल पे दो वीडियो पहले से ही बना रखी है। तो मेक श्योर करो कि जो भी शिजुकू के अंदर रेड कलर का एरर आता है उसको ज़रूर फिक्स कर लो, ठीक है। चाहे मेरी वीडियो को देख करके करो, चाहे यूट्यूब पे कहीं से भी देखो, बट तुम्हें वो रेड एरर फिक्स करना है। शिजुकू तुम्हारा सही से रनिंग होना चाहिए, ठीक है। बस यही दो काम करने हैं और तुम्हारा डाटा और ओबीबी का एक्सेस बहुत ही अच्छे से हो जाएगा। अब कुछ लोग ऐसे भी हैं जो लोग बोल रहे थे भैया डाटा ओबीबी तुमने दिखा दिया, बट इसके अंदर तो यार क्या हम लोग कोई फाइल को डिलीट कर सकते हैं या फिर कोई फाइल को हम लोग क्रिएट कर सकते हैं या फिर कोई फाइल को हम लोग कट कॉपी पेस्ट कुछ भी कर सकते हैं क्या इसके अंदर? उन लोगों को भरोसा ही नहीं हो रहा कि भैया ऐसा हो सकता है, है कि नहीं। अब तुमसे नहीं हो रहा इसका ये मतलब नहीं कि हो नहीं सकता। मैं आज यहाँ पे सब कुछ दिखा दूंगा ताकि तुम्हारा जो दिमाग है वो थोड़ा क्लियर हो जाए, ठीक है। और चलो मैं दिखाता हूँ। और एक चीज़ और मैं क्लियर कर दे रहा हूँ कि जो मेरा एंड्रॉयड वर्जन है ना वो एंड्रॉयड फोर्टीन है, ठीक है। मैं तुमको दिखा दे रहा हूँ ताकि कोई ये ना कहे कि भैया नहीं यार तुम तो फिर से झूठ बोल रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे जो मेरा एंड्रॉयड का वर्जन है ना वो एंड्रॉयड फोर्टीन के ऊपर ही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से देख लो ताकि आपके दिमाग में एक परसेंट भी कंफ्यूजन ना रहे कि भैया एंड्रॉयड का वर्जन कौन सा है तुम्हारा। और मैं एक चीज़ फिर बता रहा हूँ, ये method Android eleven, twelve, thirteen, fourteen सब पे वर्क करता है। तुम एक बार सही से ट्राई तो करो भाई, प्लीज़ सही से ट्राई करो, वीडियो पूरी देखो, इन डिटेल मैंने बताया, प्लीज़, ठीक है। चलो अभी क्या है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप फिर से दिखा दे रहा हूँ। वैसे मैं यहाँ पे थोड़ा जल्दी करूंगा, बट उन सारे वीडियोस के अंदर मैंने डिटेल में बताया। अभी सबसे पहले ध्यान से देखो, zarchiver का तुमको मैं वर्जन दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे ऐप इन्फो पे मैं गया और यहाँ पे तुम लोग zarchiver का वर्जन देख सकते हो। ये वर्जन हो तो भी दिक्कत नहीं है, इससे आगे का कोई अपडेट आ गया हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो कर लेना, ठीक है। इससे पहले के जो वर्जन हैं उनके ऊपर मैंने टेस्ट नहीं किया तो मुझे उनका आइडिया नहीं है, तो प्लीज़ यहाँ पे ध्यान से देख लो वर्जन कौन सा है, ठीक है। अभी एक चीज़ ध्यान से समझो, अभी मैंने शिजुकू को स्टार्ट नहीं किया है, ठीक है। यहाँ पे तुम लोग ध्यान से देख पाओगे शिजुकू is not running, ठीक है। जब शिजुकू is not running होगा तब तुम लोग zarchiver के अंदर अगर जाओगे ना, ध्यान से देख लो क्या होता है। यहाँ zarchiver के अंदर मैं गया, ठीक है। अभी अगर मैं एंड्रॉयड के अंदर चला जाऊँ और डाटा के अंदर चला जाऊँ तो यहाँ पे सिंपल से एक चीज़ लिख के आ रही है, एक्सेस is denied, ठीक है। यहाँ पे देखो सिंपल से तुम्हारी आंखों के सामने दिखा रहा हूँ, यहाँ पे लिख करके आ रहा है, ठीक है। चलो इसको मैंने हटा दिया। अभी क्या करता हूँ मैं, अगर अब शिजुकू को मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखो शिजुकू मेरा स्टार्ट हो रहा है। अभी ये कैसे स्टार्ट करना है सारी चीज़ें मैंने अपने चैनल के ऊपर शिजुकू वाली वीडियो और जो इससे पहले वाली वीडियो मैंने zarchiver के ऊपर बनाई थी ना, उसके ऊपर मैंने बताया है अच्छे से, ठीक है। तो मेक श्योर तुम लोग उसको ज़रूर फॉलो करो यार, तुम लोग वीडियो नहीं फॉलो करोगे तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। अभी यहाँ पे आप देख पाओगे अगर ये वेटिंग फॉर सर्विस के ऊपर थोड़ा सा रुका रहे तो आपको घबराने की बात नहीं है, सिंपल से इसको कट कर देना, ठीक है, और वापस से एक बार स्टार्ट करने की कोशिश करना, ठीक। और अगर यहाँ पे वापस से ये रुका रहे तो तुम लोग वायरलेस डिबगिंग को एक बार बंद करके चालू कर सकते हो, स्टार्ट हो जाएगा, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। और तुम लोग यहाँ पे देख पाओगे कि मेरा शिजुकू बहुत ही अच्छे से रनिंग है। अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करो, क्या मेरे शिजुकू में कोई लाल कलर का यहाँ एरर दिख रहा है? नहीं। अगर तुम्हारे में एरर दिख रहा है तो तुम लोग सबसे पहले उस एरर को फिक्स करोगे। उसकी दो वीडियोस मेरे चैनल पे पहले ही पड़ी हैं, दोनों वीडियोस को देख लो, तुमको सोल्यूशन मिल जाएगा। अगर फिर भी नहीं फिक्स होता है तो यूट्यूब पे और सर्च कर लेना, मिल जाएगा सोल्यूशन, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर फिर भी ना मिले यूट्यूब पे भी तो तुम क्या कर सकते हो भाई, मेरे टेलीग्राम ग्रुप में आओ, मुझे मैसेज करो, मैं वहाँ पे बाकी हैंडल करता हूँ, ठीक है। और मेक श्योर करना कि यहाँ पे ये देखो ऑथराइज चार एप्लीकेशन है ना, यहाँ से अगर zarchiver तुम्हें दिख रहा है, ठीक है, अगर zarchiver दिख रहा है तो तुम इसको ऑथराइज जरूर कर देना। अगर नहीं दिख रहा कोई दिक्कत मत लेना, आगे तुमको अपने आप दिखने लगेगा। तुमको सिंपल से जानते हो क्या करना है, शिजुकू रनिंग है, शिजुकू बहुत ही अच्छे से रनिंग है। चलो अभी हम लोग zarchiver के अंदर आते हैं और यहाँ पे देखो आते यहाँ पे डाटा का फोल्डर पहले से दिखने लग गया, बट मैं फिर से तुमको एक बार स्टेप बाय स्टेप बता दे रहा हूँ। तुमको सिंपल से क्या करना होता है, थ्री डॉट पे जाना होता है, सेटिंग पे जाना होता है, रूट के सेक्शन में जा करके यहाँ पे देखो टाइप ऑफ रूट एक्सेस में शिजुकू लगा करके ये तीनों को चालू करना है। और चालू करने के बाद अगर ना दिखे तो एक बार क्या करोगे तुम लोग भाई, पूरा zarchiver फोर्स स्टॉप करके वापस से रिस्टार्ट करना। Hundred and one percent working है, ध्यान से देख लो, कोई एडिटेड नहीं है, तुम्हारे सामने सब कुछ है, इसीलिए ध्यान से मेरी बातों को समझा करो भाई प्लीज, ठीक है। चलो अभी यहाँ पे मैंने तुमको इतना तो दिखा दिया कि मैं डाटा और ओबीबी को एक्सेस कर सकता हूँ। तुमने सोचा होगा कि भैया आपने तो खाली डाटा दिखाया, ओबीबी तो दिखाया नहीं। दिखा दे रहा हूँ यार, ये लो ओबीबी भी एक्सेस कर सकता हूँ। अब हम लोग बात करते हैं कि भैया क्या इसके अंदर फोल्डर वगैरह मैं कट कॉपी पेस्ट कुछ भी कर सकता हूँ? बिल्कुल, शिजुकू तुमको रूट की पावर देता है और रूट की पावर से क्या कुछ नहीं हो सकता भाई, समझा करो बात को। अभी तुमको मैं दिखा रहा हूँ, ओबीबी के अंदर मैं गया, यहाँ पे ध्यान से देखो मैंने बहुत सारे खुद के भी फोल्डर बना रखे हैं, बट ये जो विनलेटर वाला फोल्डर है, ये एक ऐप है मेरे फोन के अंदर कोई पड़ा, ठीक है, मैं इसी के फोल्डर के ऊपर दबाए रखता हूँ और यहाँ पे सिंपल से देखो मैंने डिलीट किया, ठीक है, ये तो ओबीबी से डिलीट कर दिया। चलो अभी मैं डाटा के अंदर आ जाता हूँ। तो डाटा के अंदर आने के बाद आप लोग यहाँ पे सिंपल से देख सकते हो बहुत सारे फोल्डर हैं, बट मैं सिंपल से क्या करूंगा, यहाँ पे ध्यान से देखो एक पाईड्रॉइड नाम से तुमको फोल्डर दिख रहा है ना, ये पाईड्रॉइड ऐप का फोल्डर है, ठीक है। मैं सिंपल से इसके ऊपर ऐसे दबाए रखता हूँ और यहाँ से डिलीट। ध्यान से देखो, अब बताओ क्या ये कोई एडिटेड वीडियो है, क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? बिल्कुल नहीं भाई, ट्रस्ट करो सही से, अगर तुम इसको फॉलो करोगे ना तभी होगा, अपने दिमाग का यूज करो भाई, इतना फेक नहीं बना सकता मैं, ठीक है। चलो अभी फिलहाल मैंने डिलीट करना तो बता दिया, बट बहुत सारे लोगों को ये भी अब क्वेश्चन हो सकता है, मैं सारे क्वेश्चन जानता हूँ भैया, इसके अंदर कोई चीज़ पेस्ट करके दिखा दो और न्यू फोल्डर बना के दिखा दो, क्या फोल्डर्स बनते हैं? बिल्कुल बनते हैं भैया। लो डाटा के अंदर तुम लोग ये प्लस के आइकन पे दबाओगे ना, शिजुकू के आने के बाद हर एक चीज़ भाई पॉसिबल हो जाती है, तुमको हर एक चीज़ के बारे में पूछने की ज़रूरत नहीं है यहाँ, ठीक है। ध्यान से देखो यहाँ पे फोल्डर्स तुम लोग क्लिक करोगे और क्लिक करते कुछ इस टाइप का सेक्शन यहाँ पे खुल के आएगा, तुम्हें चिंता की कोई बात नहीं है। सिंपल से जो भी तुमको मन हो फोल्डर का नाम रखने का वो रख देना, ठीक है। यहाँ पे तुम्हें कॉम डॉट एंड्रॉयड, ठीक है, या फिर कुछ भी, ये देखो कुछ भी रख दो, ठीक है, कुछ भी रख दो, वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है यार। यहाँ पे मैं ओके कर दूंगा, यहाँ पे ध्यान से देखो फोल्डर बन गया, डाटा के अंदर भी एक फोल्डर बन गया। मैं ओबीबी के अंदर भी तुमको बना के दिखा रहा हूँ। अगर यहाँ पे ध्यान से देखो ओबीबी के अंदर कुछ इस टाइप का सेक्शन आए, यहाँ पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे देखो फेल टू रिमाउंट आ रहा है, ठीक है। डाटा के अंदर यहाँ पे प्लस का आइकन था बट यहाँ पे नहीं है, तो तुम लोग सोच रहे होगे कि लो अब तो यहाँ पे नहीं बन पाएगा, नहीं ऐसा मत सोचो, इसके लिए ऊपर से बना लो, यहाँ पे दबाओ क्रिएट न्यू फोल्डर, यहाँ से कर लो यार, प्लीज ध्यान से देखो। यहाँ पे मैं फिर से गया, अगर यहाँ पे भी तुम्हें कुछ करना है कॉम डॉट, ये देखो, और मैं ओके करूंगा, लो बन गया फोल्डर। अब बताओ कौन सा मैंने रॉकेट साइंस कर दिया, कौन सा मैं झूठ बोल रहा था, थोड़ा ट्रस्ट करो, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, तुम लोगों को एक एक फाइल्स को भी पेस्ट करके दिखा रहा हूँ। अब मेरे पास अभी कोई गेम नहीं है पबजी वबजी, ठीक है। अब मुझे या तो तुम लोग गेम भी सजेस्ट कर दो, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूंगा कि भैया उसका डाटा फोल्डर कैसे डालें, उसका ओबीबी फोल्डर कैसे डालें। और एक और काम करना, उसका जो डाटा और ओबीबी है ना भाई, प्लीज मेरे टेलीग्राम ग्रुप में डाल देना, ताकि मैं वही डाटा ओबीबी उठाऊँ और पेस्ट करके दिखा दूँ, ताकि तुम लोगों का कोई भ्रम ना रह जाए दिमाग में। तुम लोग ये ना सोचो कि भैया जो आप पेस्ट कर रहे हैं वो हो जा रहा है बट जो मैं दे रहा हूँ वो तो नहीं हो सकता, ऐसा नहीं होता, ठीक है, ऐसा नहीं होता। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखो, आ, मेरे पास कोई भी फाइल मैं उठा लेता हूँ यार, अभी मैं क्या करूँ, यहाँ पे ध्यान से देखो, ये एक फाइल है, ये एक जिप फॉर्मेट वाली फाइल है, ठीक है। मैं सिंपल से इसको उठा लेता हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखो, मैंने कॉपी कर लिया। अभी कॉपी करने के बाद मैं डाटा के अंदर जा करके मैं किसी भी फोल्डर में इसको पेस्ट कर सकता हूँ भैया, किसी भी फोल्डर में। अब तुम लोग ध्यान से देखो, मैं यूट्यूब के फोल्डर में पेस्ट करके दिखाऊं, ध्यान से देखो, यहाँ पे गया, मैंने दबाया, ये लो, अब बताओ, बोलो, यूट्यूब में पेस्ट कर दिया मैंने। अभी मैं अगर चाहूँ तो दूसरी एक फाइल उठा लेता हूँ, लो यहाँ से मैं बैक किया, अभी मैं ये ए पी के फाइल उठा लेता हूँ, चलो ठीक है, ये ए पी के फाइल उठा ली और इसको एंड्रॉयड के अंदर ले गया। अब तुम बताओ मैं ओ बी बी के अंदर पेस्ट करके दिखाऊं क्या? बताओ, तुम लोगों का दिमाग चलने लगा होगा कि भैया अगर इसने डाटा में पेस्ट कर दिया तो ओ बी बी में तो कर ही लेगा। हाँ भैया कर लूंगा, ध्यान से देखो, ओ बी बी में गया और किसी भी फोल्डर के अंदर, यहाँ पे ध्यान से देखो, ये पाईड्रॉइड थ्री का फोल्डर है ना, इसके अंदर गया, यहाँ पे फोल्डर एम्प्टी आ रहा है और यहाँ पे मैं सिंपल से दबाऊंगा और यहाँ पे तुम लोग देखो ए पी के पेस्ट। मैं चाहूँ तो इस फोल्डर को भी हटा सकता हूँ ओ बी बी के अंदर से, ये लो डिलीट, और डाटा के अंदर जा करके भैया मुझे कोई भी फोल्डर यहाँ से हटाने का मन होगा ना, यहाँ पे ध्यान से देखो, कोई भी फोल्डर, लिटरली मैं कोई भी फोल्डर चाहूँ मैं हटा सकता हूँ। यहाँ पे ध्यान से देखो, जैसे ये वी पी एन वाला फोल्डर है, इसको मैंने डिलीट मार दिया, ये लो डिलीट। और यहाँ पे कुछ भी और भी मैं डिलीट कर सकता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखो ये जो मैंने बनाया था इसको मैंने डिलीट दबाया और ये और ये भी डिलीट हो गया। लो अब बताओ, अब बोलो, अब तुम लोगों के पास भाई कोई रीज़न नहीं होना चाहिए मुझे गलत बोलने का, ठीक है, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बनाता हूँ ना, तुम लोग एक दो बार टेस्ट करते होगे, मैं उसी वीडियो के लिए भाई पाँच छः फ़ोन के ऊपर छः सात बार टेस्ट करता हूँ। मैं नहीं चाहता कि मेरी तरफ से कोई भी गलत कंटेंट जाए। अब मैं ये नहीं कह रहा कि भाई मैं कभी गलत कंटेंट नहीं बनाऊंगा या फिर कभी बन नहीं सकता, बिल्कुल बन सकता है, इंसान हो, गलती हो सकती है, बट यहाँ पे तुम लोग जो बोल रहे हो कि भैया नहीं आपने तो गलत बताया, ऐसा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल सही वीडियो थी जो मैंने बनाई थी, ठीक है। तो चलो I hope so कि तुम लोगों को प्रूफ मिल गया होगा, और मेक श्योर तुम लोग मेरी शिजुकू वाली वीडियोस को देखो, मेरे चैनल पे जो भी एरर फिक्सिंग वीडियोस हैं उनको देखो, और जो जेड आर्चीवर वाली मैंने वीडियो बनाई थी उसको भी जाकर के देखो, ताकि तुम लोगों को इन डिटेल में ये सारी चीज़ें पता चल सके कि हाँ भैया ये चीज़ होती है, ठीक है। चलो I hope so कि तुमको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर देना। तो हम लोग मिलते हैं अपनी अगली कमाल की वीडियो में।
हेलो, मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा एक और चैनल है जिसके ऊपर मैं इसी टाइप की बहुत ही कमाल की रेयर वीडियोस पोस्ट करता हूँ, तो प्लीज़ आप लोग उसको भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। उस चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट दोनों जगह मिल जाएगी।